तो हेलो दोस्तों नमस्कार गुड मॉनिंग और स्वागत आप एक नए दिन की सुर्वात में और मैं हूँ अभी एक उस्ताखन के बहुत ही फेमस और पहुत ही अच्छे मंदिल में मैं हूँ धारे देवी मंदिल में तो दोस्तों आज धारे देवी मंदिल के दर्सन करेंगे तो दोस्तों आज धारीदेगी मंदिर के दर्सन करेंगे और आपको भी कराएंगे चलिए चलते हैं मंदिर की तरफ के कुछ तरह सा यह नहीं जा रहा है और दोस्तों पर से मंदिर का विव तो दोस्तों यह है धारीदेवी मंदिर और यह आपको जो सामने गाउं दिखाए दे रहा है यह गाउं है धारीगाउं गाउं का नाम ही धारीगाउं है और यह नीचे मंदिर है पहरे दोस्तों जब डैम नी बनावा था तो यह मंदिर जो है नदी के किनारे पर था जहां पर अभी है उसके नीचे तो नदी जो है उसके मंदिर के उस तरफ से और इस तरफ से पुरा खाली था तो डैम बना तो पर डूब गया फिर मंदिर को उपर उठाया और यह एक छोटा सा पैदल पूल बनाया है जाने के लिए कि अब पूरा पानी बढ़ चुका है इसके चारों तरफ से और आगे तक देखिए यह कितना पूरी पीछे तक भी है पूरी चलते हैं यह दोस्तों नदी का किनारा मागंगा का किनारा और यह देखिए यह मंदिर बीच नदी में सब सो उपर देखिए और उपर भीड देखिए लाइन लगी है पूरा कवर है पाने थंडा है न दोस्तों जितना जितनी गर्मी दूप लग लिए इतना पाने थंडा बरफ के तरह है फिल्टा वह गड़ दियो वन पंट्स है अ तो दोस्तों अभी अब लगें मंदिर की लाइन में और लाइन में कित्ती लाइन और यह संग्चिफ्ट इतियास मातनगा कर दोस्तों मंदिर से बाहर निकल गए है यहां फोटोग्रफ अलाओड नहीं है लेकिन हम परिकर्मा करके जा भाड़ जा रहे हैं अब यह देखिए यह देखिए सब्जी के चुल्डी बनी है माता की तो दोस्तों लंच भी हो गया है अभी हम मंदिर के ठीक सामने देखा यह चुला पूरे रहे हैं और यह फिर भी रहा है अब नमस्कार दोस्तों यह हमारे मौसाजी मैं दिल्ली से आरक हूं यह और अपनी देव भूमी में आरक हूं धरदेवी मंदिर में धरदेवी मंदिर के पात बहुत सालों से इनकी चार साल साल से आरहों मैं इनकी मंदिर पहले आता है इस टैम अब दर्सन करनाय हूं और माताराणी हमें आशिरबाद रखे और हर साल ऐसे बुलाते रहे और हम इनके दर्सन करते रहें और हमारे जो भाई लोग यह जो बेटे लोग हैं इनसे भी हमारा जो है मिलल होता रहे और मोसम बहुत अच्छा है और मतलब यहां से अब दिल्ली वापसी जाने की सब्सक्राणी हवा है यह दो को पर यह नदी यह जील है और अभी यह थोड़ी दिर में यहां से वापसी होगी और अपने गाउं बैंगवारी जाएंगे हम और वहां भी चार साल बाद जाएंगे वहां कभी मौसम वच्छा रहा है और आज रात वहीं होगा और उसके सब्सक्राइब कर लेते हैं और मंदिर माता को परणाम करें फिर निकलते हैं चलिए